हलो नमस्कार दोस्तो आज के इस वीडियो में कुछ इस पकार से इदे मिलाद उन नभी के लिए ग्रूप पोस्टर बनाना सिखेगे तो वीडियो को सुरू से लेके अन तक आप लोग देखते रहें ताके आप लोग भी इस पकार से जसने इदे मिलाद उन नभी के लिए ग्रूप पोस्टर बना सको दोस्तो इस पोस्टर को बनाने के लिए जो पीलपी फाइल यूस हुआ है उसका लिंक मेंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप लोग वहाँ जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो लेकिन उसमें एक पास्वर लगा हुआ है जो इस वीडियो में आप लोगो तीन स्टैप में मिल जाएगा दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप लोग ने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो प्लिस चैनल को सस्क्राइब कर दिजेगा दोस्तो पोस्टर बनाने के लिए पिक्चलेव अप्लिकेशन की जुरूद परती है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप लोग वहाँ जाके इसे आपको डाउनलोड कर सकते हो तो दोस्तो पोस्टर बनाने के लिए पिक्चर लेवे अप्लिकेशन को उपन कर लेते हैं अप्लिकेशन को उपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे स्क्रीन पर आ जाएगा यहाँ पर नूट टेक्स को हम लोग डिलीट कर देगे उसके बाद राई श्राइट कॉर्णर में उपर की साइट पर थ्री डॉट की निसान पर क्लिक करेगे नीचे स्क्रॉल करके ओपन पिल्पी फाइल पर डबल क्लिक करेगे यहाँ पर पिल्पी पर क्लिक करेगे यहाँ एरो की निसान पर क्लिक करेगे और जहां भी हमने फाइल को डाउनलोड करके सेव करके रखा हुआ है वहां से हम लोग फाइल को open कर लेगे यहां पे just नहीं इदे मिला PLP पे क्लिक करेगे open and add पे क्लिक करेगे यहां पे ok कर देगे उसके बाद pack हो जाएगे तो दोस्तो इस पकार से हमारा PLP फाइल ओपन हो जाएगा अब इस PLP फाइल में हमको जू भी चेंज करना है वो चेंज करके हम लोग अपना ग्रूप पोस्टर तयार करेगे इसके लिए प्लस के बगल में जो आइकॉन बना है वहाँ पे क्लिक करेगे और जहाँ भी हमको चेंज करना है उसे डिलीट करके या एडिट करके हम लोग चेंज कर सकते है तो दोस्तो देख सकते हो यहाँ पर मैंने कुछ फोटो पेंजी लगा रखा है दोस्तो अगर आप लोग को यह फोटो पेंजी पसंद नहीं ते से डिलीट कर सकते हो और इसकी जगए नई photo page एड़ कर सकते हो इसके लिए plus के बाग़ल में जो icon बना है वहाँ पर click करेगे और जहाँ भी यह photo page है वहाँ पर delete वाले icon पर click करके इसको हम लोग delete कर देगे उसके बाद दोस्तो बलस वाले icon पर click करके फ्रॉम गैलेरी में जाके हम लोग नई फोटो पेंजी यहाँ पे एड़ कर सकते है अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिखा हुआ है आप सभी धे स्वासियों को जसने इदे मिलाद उन नभी की तहे दिल से मुबारक बात दोस्तों यहाँ पे जो font यूज हुआ है वो normal font है तो अगर आप लोग के पास इसे भी बढ़िया कोई font है तो उसे यूज कर सकते हो या फिर इसे ही रहने दे सकते हो साथ ही इसका color भी आप लोग change कर सकते हो अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैंने group frame लगा रखा है दोस्तों यहाँ पे आप लोग अपना अपने दोस्तों का अपने गाउं के लोगों का या फिर अपने परिवार के लोगों का फोटो पिंजी एड़ करके आप लोग अपना group poster तैयार कर सकते हो इसके लिए प्लस वाले icon पे क्लिक करेंगे from gallery में चले जाएगे और जहां भी हमने photo page save करके रखा हुआ है वहाँ से हम लोग photo page को select कर लेगे उसके बाद दोस्तों इसको crop कर लेगे जितना भी हमें चाहिए उसके बाद ok कर देगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बड़े वाले बिंदू पे क्लिक करके इसको छोटा कर लेगे जिससे frame में सही जगा पे access हो जाए तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक photo page को set कर दिया है उसी पकार से दोस्तों आप लोग बागी की photo page set करके आप लोग अपना group poster तयार कर सकते हो अब दोस्तों इस poster को हम लोग gallery में कैसे save करें इसके लिए share वाले icon पे क्लिक करेंगे image format में jpg या png सिलेक करेंगे quality dimension में ultra सिलेक करेंगे और save to gallery पे क्लिक कर देगे दोस्तों इस पकार से हमारा poster gallery में save हो जाएगा दोस्तों इसी पकार से आप लोग को किसी festival का या अपने shop का banner बनवाना है तो comment करके बता दीजेगा मैं उस पर वीडियो बना दूँगा जिसे आप लोग mobile से ही poster बना सको दोस्तों वीडियो गर कैनल को सब्सक्राइब कर देना जाए हिन जाए भारत